हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम हेल्दी सीजन कहलाता है। ये ऐसा मौसम होता है जब हम अपनी मन मर्जी का खा पी सकते हैं। हालांकि इस मौसम में अगर हेल्दी फूड और ड्रिंक्स लिए जाए तो वे साल भर के लिए हमारे शरीर को मजबूत करने का काम करते हैं। गुणों से भरपूर पालक का सेवन वैसे तो किसी भी वक्त करना सही होता है, लेकिन अगर सर्दियों में पालक का रस पीने की शुरुआत की जाए तो ये हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। पालक का पालक का जूस त्वचा, बालों सहित शरीर की कई समस्याओं को दूर करने में कारगर साबित होता है। पालक के गुणों के बारे में तो हर कोई जानता ही है। पालक का सेवन सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, चाहे पालक को सब्जी के रूप में खाया जाए या फिर पालक का जूस पिया जाए, दोनों ही स्थिति में पालक हमारे शरीर को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। आमतौर पर पालक के स्वाद की वजह से उसे कम पसंद किया जाता है, लेकिन यह पोषक तत्वों का खजाना है और ढेर सारी समस्याओं का निदान करने में कारगर है। सर्दियों में तो ख़ास तौर पर पालक का रस शरीर को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। यह हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के साथ ही त्वचा, बालों की समस्या सहित कई बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। पालक में पोषक तत्वों का खजाना होता है। पालक में carotene, amino acid, iron, iodine, potassium और मैग्नीशियम होता है। इसमें विटामिन ए, सी, के, ई और बी कॉम्प्लेक्स भी प्रचुर मात्रा में होता है। पालक का नियमित सेवन करने से हमारा शरीर का पीएच लेवल बैलेंस रहता है। पालक में प्रोटीन और फाइबर भी पर्याप्त मात्रा में होता है। पालक के जूस के फायदे। एनीमिया, शरीर में खून की कमी की वजह से एनीमिया की शिकायत होती है। पालक में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है। इसकी मदद से शरीर में तेज़ी से लाल रक्त कणिकाएं बनती है। इससे तेज़ी से शरीर में खून की कमी दूर होती है। Rheumatoid Arthritis, पालक का स्वभाव क्षारीय होता है। यही वजह है कि ये Rheumatoid Arthritis की शिकायत होने पर पालक का सेवन करने से तकलीफ में राहत मिलती है। पेट की समस्याएं, जिन लोगों को पेट संबंधी समस्या रहती है उनके लिए पालक खाना काफ़ी फायदेमंद होता है। पालक में काफ़ी मात्रा में फाइबर पाया जाता है। इससे पेट की समस्याएं जैसे अल्सर, कमज़ोर पाचन तंत्र और कब्ज से निजात मिलने में मदद मिलती है। Osteoporosis, हड्डियों संबंधी घातक बीमारी Osteoporosis से लड़ने में भी पालक कारगर है। पालक में विटामिन के पाया जाता है। इसकी मदद से हड्डियों के भीतर कैल्शियम को मजबूती से जमे रहने में मदद मिलती है, जिससे हड्डियां स्वस्थ और मजबूत बनती है।
स्किन। पालक का नियमित सेवन हमारी स्किन के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। पालक का जूस रेगुलर पीने से त्वचा की खोई हुई चमक लौट आती है और इसमें सॉफ्टनेस आ जाती है। समय के साथ ही ये रिंकल्स और डार्क सर्कल को कम करने में मदद करता है। महंगी एंटी एजिंग क्रीम या स्किन टॉनिक्स इस्तेमाल करने के बजाय रोज़ाना एक गिलास पालक का जूस पीना काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। बाल, त्वचा की तरह ही बालों के लिए भी पालक का जूस काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बाल पतले होने या फिर सिर में खुजाल होने पर पालक का जूस काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। पालक में प्रचुर मात्रा में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है। ये बालों की ग्रोथ बढ़ाने के साथ ही उन्हें मजबूत करने में भी मदद करता है। धन्यवाद। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.